नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं digital advice. रात के आठ बज चुके हैं और समय हो गया है CCC online test का। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको CCC से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट है, examination date, admit card, result, certificate, जो भी अपडेट है वो अपडेट आपको मिलती रहेगी। साथ ही साथ digital advice बहुत ही जल्द लेटेस्ट कोर्सेज लॉन्च करने वाला है, तो उन कोर्सेज की भी जानकारी आपको समय समय पर क्या होती रहेगी, मिलती रहेगी। और आप कंटेंट के लिए क्या करेंगे, पीडीएफ और नोट्स के लिए आप सिंपल हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे। नाम क्या है, digital advice, ठीक है। टेलीग्राम पे जाएंगे, वहां पर digital advice सर्च करेंगे और उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। वहां पर आपको क्या होगा, समय समय पर पीडीएफ और नोट्स मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं question number first. GSM stands for A option global system for mobile communication, B option global security for mobile communication, C option global services for mobile communication, D option none of the above. आप कमेंट या चैट में राइट आंसर दे सकते हैं। फाइव सेकेंड का टाइम है और ये क्वेश्चन भी बहुत बार आपके एग्जाम में आ चुका है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा कुछ स्टूडेंट्स ने दे दिया है, ए ऑप्शन राइट होगा, global system for mobile communication. मैं रिपीट कर रहा हूं, GSM stands for global system for mobile communication, ठीक है, याद रखिएगा। जब भी मोबाइल की बात होती है दो प्रकार के होते हैं, तो जीएसएम आधारित होता है या फिर सीडीएमए आधारित होता है, ठीक है। तो आजकल जो मोबाइल्स आ रहे हैं वो मैक्सिमम जीएसएम आधारित ही होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। टम्बलर एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स हैं। और साथ ही साथ यदि ये कह दे कि भाई टम्बलर एक माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है तब भी सही है। ट्विटर जैसे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है और सोशल नेटवर्किंग साइट है, दोनों कह सकते हैं। वैसे ही टम्बलर क्या है, अमेरिकन है, ठीक है, अमेरिकन आधारित, वहां पे बहुत ज्यादा यूज होती है और अन्य देशों में भी यूज होता है इसका। तो टम्बलर क्या है, सोशल नेटवर्किंग साइट है, साथ ही साथ माइक्रो ब्लॉगिंग साइट भी है, ठीक है। ब्लॉगिंग का मतलब वो क्या होता है, कुछ छोटे शब्दों में क्या कर दिया, अपना व्यू जो देना था वो व्यू दे दिया, इमेजेस शेयर कर दी, ठीक है, वीडियो शेयर कर दिया, क्लियर है। तो सोशल नेटवर्किंग साइट है ही है, साथ ही साथ माइक्रो ब्लॉगिंग साइट भी है। कौन कौन, ट्विटर और टम्बलर दोनों याद रखिएगा। और इसका जो राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा, ठीक है। काफी सारे स्टूडेंट्स ने दे दिया था right answer, very good. Next question number third की बात करते हैं। एईपीएस में किसका प्रयोग करते हैं? A option face detection, B option fingerprint, C option eyes scan, D option none of the above. Five seconds हैं। यहां पर यह पूछना चाह रहा है कि एईपीएस में किसका प्रयोग होता है।
जी हाँ, बहुत बढ़िया, बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये बी होगा, फिंगरप्रिंट, ठीक है। जब भी हम एईपीएस का प्रयोग करके ट्रांसफर करना चाहेंगे या विड्रॉ करना चाहेंगे, ठीक है, या बैलेंस चेक करना चाहेंगे तो वहां पर हमें आधार नंबर की आवश्यकता होगी। साथ ही साथ क्या होगा, आपका फिंगरप्रिंट लिया जाएगा, जिसके द्वारा क्या कर सकते हैं, फिर आपका ट्रांसफर करना हो तो ट्रांसफर कर दिया, और विड्रॉ करना हो तो विड्रॉ कर दिया, सबमिट करना हो तो सबमिट कर दिया, ठीक है। और जैसे फॉर एग्जांपल बात करें यूपी में तो बहुत सारे सीएससी सेंटर चलते हैं, छोटे छोटे कंप्यूटर वाले, ठीक है, वो लोग भी रुपए आपके विड्रॉ कर देते हैं और सबमिट भी कर लेते हैं। और वो लोग क्या यूज करते हैं, एईपीएस का ही यूज करते हैं, फिंगरप्रिंट का, ठीक है। फिंगरप्रिंट के द्वारा ही वो लोग क्या करते हैं, आपके पैसे निकाल भी देते हैं और जमा भी कर देते हैं, ठीक है। तो किसका यूज होता है, फिंगरप्रिंट, बी ऑप्शन राइट होगा। Next question number four, magnetic tape secondary storage का उदाहरण है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, फाइव सेकेंड्स हैं। और ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया है, फाइव सेकेंड्स हैं, आप कमेंट या चैट में राइट आंसर दे सकते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर दीजिए भाई, ठीक है, लाइक कर दो, थम्सअप कर दो भाई, जितना ज्यादा थम्सअप लाइक्स उतने अच्छे क्वेश्चन, ठीक है। और प्रिपरेशन में लगे रहिए, आपकी सफलता हमारे लिए बहुत खुशी की बात होगी, इसलिए तैयारी करते रहिए। आठ बजे आपकी क्लास हो रही है और नौ बजे भी क्लास हो रही है, दोनों को अटेंड करते रहिए, ठीक है। और इसका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल ए होगा, ट्रू होगा। ये मैग्नेटिक टेप सेकेंडरी स्टोरेज का उदाहरण है, ये बात क्या है, सत्य है, इसलिए ए ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। स्टार्ट बटन नोटिफिकेशन एरिया में होता है, ए ऑप्शन है फॉल्स, बी ऑप्शन है ट्रू, फाइव सेकेंड्स हैं। और ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं, ठीक है, तो बिल्कुल जागरूक रहें, जितना ज्यादा पढ़ेंगे जागरूक रहेंगे उतना आसानी से आप अच्छे ग्रेड के साथ पास हो सकते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा ये फॉल्स होगा, ठीक है। स्टार्ट बटन होता है लेफ्ट हैंड साइड नीचे की ओर, और जो नोटिफिकेशन एरिया होता है वो राइट हैंड साइड नीचे की ओर होता है, ठीक है। नोटिफिकेशन एरिया में हमें डेट टाइम दिखता है, ठीक है, नेटवर्क दिखता है, वॉल्यूम का ऑप्शन दिखता है, और लैपटॉप है तो बैटरी का भी ऑप्शन वहीं पर दिखता है। तो स्टार्ट बटन आपका लेफ्ट हैंड साइड नीचे की ओर और notification area right hand side नीचे की ओर होता है। और इन्होंने क्या बोला, स्टार्ट बटन नोटिफिकेशन एरिया में होता है, तो ये गलत है। यदि यहां पर बोलते टाइम नोटिफिकेशन एरिया में होता तो सही है, बोलते भाई साउंड का जो सिंबल होता है जिससे हम साउंड को घटा या बढ़ा सकते हैं वो नोटिफिकेशन एरिया में होता है, तब भी कहते हैं हाँ भाई ट्रू है। बोलते डेट नोटिफिकेशन एरिया में होता तब भी बोलते हाँ भाई क्या है बिल्कुल सही है। बोलते नेटवर्क का साइन नोटिफिकेशन एरिया में होता है तो बिल्कुल क्या है वो भी क्या है सही है। सॉफ्टवेयर अपडेट रिलेटेड या कोई नोटिफिकेशन आती है तो नोटिफिकेशन एरिया में दिखती है, तब भी वो चीज हम लोग क्या मान लेते हैं ट्रू है। लेकिन स्टार्ट बटन नोटिफिकेशन एरिया में होता है, ये सेंटेंस क्या है फॉल्स है, इसीलिए यहां पर ए ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं।
ब्राउजर में हाल ही में बंद किए गए टैब को ओपन करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? A option control plus shift plus tab, B option control plus N, C option shift plus tab, D option control plus T. Five seconds हैं, तब तक मैं एक शॉर्टकट की आपको बता दे रहा हूं। कंट्रोल प्लस टी जो है उसका प्रयोग न्यू टैब ओपन करने के लिए करते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ब्राउजर में आपको जब नया टैब ओपन करना होगा तो आप control plus T shortcut key का प्रयोग करेंगे, ठीक है। और यहां पर जो राइट आंसर होगा ये ए होगा, control plus shift plus tab, ठीक है। मान लीजिए मैंने चार टैब ओपन कर रखे थे और मैंने एक बंद कर दिया और फिर से मुझे उसी टैब की जरूरत पड़ रही है, तो मैं शॉर्टकट की क्या यूज करूंगा? जैसे ही मैं control plus shift plus tab press करूंगा तो रिसेंट में जो भी चौथे नंबर वाला क्लोज किया था वो ऑटोमेटिक ओपन होकर आ जाएगा, ठीक है। तो control plus shift plus tab shortcut key का प्रयोग करके हाल ही में बंद किए गए टैब को ओपन कर सकते हैं। अच्छी शॉर्टकट की है यूज करने के पर्पज से भी और आपके एग्जामिनेशन पर्पज से भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन को discuss करते हैं। जीमेल में यूजर नेम कितने कैरेक्टर तक हो सकता है? A option four to ten, B option five to fifteen, C option six to thirty, D option seven to thirty five. Five seconds हैं और ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। यूजर नेम होता क्या है? जो भी चीजें आपकी एट द रेट से पहले होती हैं, for example X Y Z at the rate Gmail dot com, तो एक्स वाई जेड क्या हो गया? आपका यूजर नेम हो गया, ठीक है। तो एट द रेट से पहले वाले पार्ट को क्या बोलते हैं? यूजर नेम बोलते हैं। और सभी व्यक्तियों का यूजर नेम यूनिक होता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, सभी यूजर का यूजर नेम यूनिक होता है, अद्वितीय होता है, मतलब किसी का किसी से मैच नहीं करता है। और इसका जो राइट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा, मिनिमम सिक्स और मैक्सिमम थर्टी कैरेक्टर का यूजर नेम हो सकता है। जीमेल में मिनिमम सिक्स और मैक्सिमम थर्टी कैरेक्टर का क्या हो सकता है? यूजर नेम हो सकता है। सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट को discuss करते हैं। यदि कोई यूजर जीमेल पर अकाउंट बनाता है और उसकी उम्र तेरह वर्ष से कम है तो उसका अकाउंट उसके पेरेंट्स मैनेज करेंगे। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स हैं। बहुत बढ़िया, तो बिल्कुल इसका भी राइट आंसर ट्रू होगा। यदि आपकी एज 13 से कम है तो आप अकाउंट तो बना सकते हो, लेकिन मैनेज कौन करेगा? आपके माता पिता या जो पेरेंट्स होंगे उस अकाउंट को मैनेज करेंगे। पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 की बात करते हैं। बूट होने के बाद जब आपका कंप्यूटर उपयोग के लिए तैयार होता है तो जिस स्थान को आप देखते हैं वह कहलाता है। A option Windows, B option desktop, C option background, D option all of the above. 5 seconds है। क्वेश्चन तो ये बहुत इजी है बिल्कुल, और काफी स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे भी दिया है। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा डेस्कटॉप, ठीक है। जब भी आपका कंप्यूटर ओपन होता है, ठीक है, वो आपका कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, आपका एंड्रॉयड हो, विंडोज हो, लाइनक्स हो, यूनिक्स हो, कोई भी क्या हो, जीयूआई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम हो, जब भी आपका कंप्यूटर ओपन होता है तो जो ओपन होकर स्क्रीन आती है उसी को डेस्कटॉप कहते हैं, इसलिए इसका बी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं। किस टोपोलॉजी में सभी कंप्यूटर एक सिंगल केबल द्वारा जुड़े होते हैं? A option ring topology, B option bus topology, C option star topology, D option mesh topology. 5 seconds हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। तब तक मैं आपको टोपोलॉजी के बारे में बता दूं। टोपोलॉजी के द्वारा नेटवर्क में यह तय किया जाता है कि किस प्रकार कंप्यूटर आपस में जुड़ेंगे। मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। टोपोलॉजी के द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि किस प्रकार कंप्यूटर जो है नेटवर्क्स में आपस में जुड़ेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा बस टोपोलॉजी, ठीक है। बस टोपोलॉजी में याद रखिएगा एक सिंगल केबल होता है और उसी के द्वारा सभी कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट होते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, बस टोपोलॉजी में सभी कंप्यूटर्स सिंगल केबल द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। रिंग टोपोलॉजी में एक दूसरे से आपस में, ठीक है, रिंग बनता है, प्रत्येक कंप्यूटर अपने पड़ोस के अन्य दो कंप्यूटर से जुड़ा होता है। स्टार टोपोलॉजी में सभी कंप्यूटर्स हब या स्विच से जुड़े होते हैं और मेश टोपोलॉजी में सभी कंप्यूटर्स डायरेक्टली क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। मेश में क्या होता है, सभी कंप्यूटर्स डायरेक्टली आपस में क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं। वेब पेज को रिलोड करने की शॉर्टकट की होती है। A option control plus R, B option F five, C option F seven, D option control plus J. 5 second से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और ये मैं टेस्ट में दे भी चुका हूं, इससे पहले ऑनलाइन टेस्ट जो चलता है 9 वाले में दिया है मुझे लग रहा है, या हो सकता है 8 वाले में ही दिया हो। तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा F5। जब भी वेब पेज को रिलोड करने की शॉर्टकट की पूछी जाएगी तो ध्यान रखिएगा F5 होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, ब्राउजर में डाउनलोड की शॉर्टकट की क्या होती है भाई? A option control plus H, B option control plus I, C option control plus J, D option control plus M. 5 seconds हैं।
गुड, बहुत बढ़िया, इजी है, बहुत बार आ भी चुका है। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा कंट्रोल प्लस जे, ठीक है। जैसे ही ब्राउजर में, चाहे वो आपका ओपेरा हो, गूगल क्रोम हो, मोजिला फायरफॉक्स हो, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो, सभी में कंट्रोल प्लस जे जैसे ही प्रेस करेंगे डाउनलोड्स का ऑप्शन ओपन होकर आ जाएगा। कंट्रोल प्लस जे जैसे ही प्रेस करेंगे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। ध्यान रखिएगा इस शॉर्टकट की को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करते हैं। ईमेल में उपयोग कर सकते हैं A option letters, B option numbers, C option dots, D option all of the above. Five seconds है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये डी होगा, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। ईमेल में हम लोग लेटर्स, नंबर्स और डॉट, बस तीन चीजें ही यूज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, जब भी ईमेल आईडी आप क्रिएट करेंगे तो वहां पर जब आप यूजर नेम एंटर करेंगे तो वहां पर letters A to Z, numbers zero to nine और डॉट यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखिएगा, डॉट्स लगातार नहीं यूज किए जा सकते, डॉट्स लगातार यूज नहीं किए जा सकते। साथ ही साथ एट द रेट से पहले भी डॉट का प्रयोग नहीं कर सकते। मैं रिपीट कर रहा हूं, लगातार डॉट्स यूजर नेम में यूज नहीं किए जा सकते, प्रयोग नहीं किए जा सकते। साथ ही साथ एट द रेट चिन्ह से पहले भी डॉट का प्रयोग नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि ईमेल आईडी गलत दिखाने लगेगा, ठीक है। और अभी हम लोगों ने ऊपर एक क्वेश्चन में डिस्कस भी किया है कि यूजर नेम जो होगा वो कम से कम छह कैरेक्टर का और अधिकतम थर्टी कैरेक्टर का हो सकता है, ठीक है। तो सारे पॉइंट्स याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यूएसएसडी निम्नलिखित में कौन-कौन सी सुविधाएं देता है? A option balance inquiry, B option mini statement, C option fund transfer, D option all of the above. Five seconds है, बहुत इजी क्वेश्चन है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और जिन लोगों ने लाइक ना किया हो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। सभी को थम्स अप करना है, साथ ही साथ शेयर करना है, सभी को शेयर करना है, जिससे हमारा संकल्प शिक्षा से बदलाव तक है उसको हम लोग पूरा कर सकें। आप लोग भी इस फैमिली के क्या हैं, यूट्यूब फैमिली के पार्ट हैं, तो आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि हम सभी लोग मिलकर इस संकल्प को पूरा करें कि हाँ भाई शिक्षा से हम बदलाव ला सकते हैं। तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज करते हो, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, जो भी, ठीक है, तो शेयर करो भाई, ठीक है, सभी को शेयर करना है, क्लियर है। और इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। यूएसएसडी से हम बैलेंस इंक्वायरी भी कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट भी कर सकते हैं, फंड ट्रांसफर भी कर सकते हैं, ठीक है। और इसका जो नंबर होता है स्टार नाइन नाइन हैश होता है, स्टार नाइन नाइन हैश होता है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये थे आज के ऑनलाइन टेस्ट के क्वेश्चंस। मिलते हैं कल रात आठ बजे नए ऑनलाइन टेस्ट में नए क्वेश्चंस के साथ। गुड बाय, प्रिपरेशन करते रहिए।